नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। यह BA Part-I की ऑनलाइन क्लास है और इसके अंतर्गत हम BA Part-I के पेपर फर्स्ट राजनीति विज्ञान के मूलाधार का अध्ययन कर रहे हैं और जो अध्याय हमारा चल रहा है उसका नाम है राजनीति विज्ञान के अध्ययन का परंपरागत दृष्टिकोण। और आज के व्याख्यान का जो विषय है इस अध्याय के अंतर्गत वह है राजनीति विज्ञान की प्रकृति या स्वरूप। राजनीति विज्ञान की प्रकृति या स्वरूप अर्थात उसका क्या नेचर है। इस टॉपिक के अंतर्गत हमें आ, कुछ बातों का अध्ययन करना है, जैसे कि राजनीति विज्ञान की प्रकृति या स्वरूप अर्थात वह कैसा है। तो इसके अंतर्गत हमें तीन बातों का अध्ययन करना है कि कुछ विचारक ऐसे हैं जो राजनीति विज्ञान को विज्ञान की श्रेणी में नहीं रखते, अर्थात उनका कहना है कि राजनीति विज्ञान विज्ञान नहीं है। दूसरा जो वर्ग है वह राजनीति विज्ञान को विज्ञान की श्रेणी यानी Science की श्रेणी में रखता है। उनके अनुसार राजनीति विज्ञान एक विज्ञान है। एक तीसरा वर्ग है जो राजनीति विज्ञान को कला या आर्ट के रूप में उसको मान्यता देता है। तो हम यहाँ एक एक करके इन बातों का अध्ययन करेंगे कि राजनीति विज्ञान विज्ञान है तो क्यों है, अगर नहीं है तो वह क्यों नहीं है। ठीक है, तो राजनीति विज्ञान को विज्ञान मानने के विषय में राजनीति विज्ञान के विद्वानों में बहुत मतभेद पाया जाता है। कुछ विद्वान हैं जैसे Buckle, Comte, Maitland, Amas, Beard, Catlin, Mosca, Brogan, Burke आदि जो विद्वान हैं ये इस बात को स्वीकार नहीं करते कि राजनीति विज्ञान एक विज्ञान है, अर्थात इनके अनुसार राजनीति विज्ञान एक विज्ञान नहीं है। लेकिन दूसरी ओर कुछ विचारक भी हैं जैसे अरस्तु। अरस्तु राजनीति विज्ञान को सर्वोच्च विज्ञान की श्रेणी देता है, अर्थात अरस्तु की दृष्टि में राजनीति विज्ञान एक विज्ञान है और वह भी सर्वोच्च विज्ञान है। इसी प्रकार डॉक्टर बर्नार्ड शो वो कहते हैं कि राजनीति विज्ञान जो है मानवीय सभ्यता को सुरक्षित रख सकने वाला विज्ञान है। तो बर्नार्ड शो ने राजनीति विज्ञान के लिए क्या कहा है कि मानवीय सभ्यता को सुरक्षित रख सकने वाला विज्ञान। इनके अतिरिक्त Bona, Hobbes, Montesquieu, Bryce, Bluntschli, Jellinek, doctor Finer, Laski ये वे विचारक हैं जो राजनीति विज्ञान को विज्ञान के रूप में स्वीकार करते हैं।
अब हम देखते हैं कि राजनीति विज्ञान विज्ञान नहीं है, तो हम उन तर्कों का यहाँ पर अध्ययन करेंगे जिनके आधार पर यह सिद्ध करने का प्रयास किया है विद्वानों ने कि राजनीति विज्ञान विज्ञान नहीं है। उससे पहले इन विद्वानों के अनुसार जो विज्ञान की परिभाषा दी गई है उसको हम देख लेते हैं। इन विद्वानों के अनुसार विज्ञान क्या है? विज्ञान ज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत कार्य और कारण में सदैव निश्चित संबंध पाया जाता है और जिसके निष्कर्ष निश्चित एवं शाश्वत होते हैं। एक बार दोबारा देखिए इसको कि विज्ञान क्या है? ज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत कार्य और कारण में सदैव निश्चित संबंध पाया जाता है और जिसके निष्कर्ष निश्चित एवं शाश्वत होते हैं। तो यह परिभाषा इन लोगों के द्वारा दी गई है जो राजनीति विज्ञान को विज्ञान की श्रेणी में नहीं रखते, और इसी परिभाषा के आधार पर ये विद्वान यह सिद्ध करने का प्रयास करते हैं कि राजनीति विज्ञान एक विज्ञान नहीं है, अर्थात वह एक Science नहीं है। पहला जो तर्क है इनका वह क्या है? राजनीति विज्ञान में सर्वमान्य तथ्यों का अभाव है। क्या तर्क देते हैं ये कि राजनीति विज्ञान में सर्वमान्य तथ्यों का अभाव है। जैसे विज्ञान के अंतर्गत सर्वमान्य सिद्धांत और तथ्य पाए जाते हैं। हम उदाहरण के तौर पर देखें, जैसे हम गणित में लें, दो और दो चार होते हैं, यह एक सर्वमान्य तथ्य है। इसी प्रकार भौतिक विज्ञान में गुरुत्वाकर्षण का जो नियम है वह भी एक सर्वमान्य सिद्धांत है। तो इन अर्थात सर्वमान्य का अर्थ क्या होता है कि इन तथ्यों और सिद्धांतों पर सभी लोग, सभी विद्वान सहमत हैं, इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि गणित में दो और दो चार नहीं होते। ठीक है, हम बात करते हैं राजनीति विज्ञान की। राजनीति विज्ञान में ऐसे तथ्यों का, कैसे तथ्यों का, जैसे कि अन्य विज्ञानों में यानी प्राकृतिक विज्ञानों में होते हैं, ऐसे तथ्यों का, तथ्यों का नितांत अभाव है जिन पर सभी विद्वान सहमत हों। अर्थात राजनीति विज्ञान में सर्वमान्य तथ्य नहीं पाए जाते। हम उदाहरण के लिए देखें कि आदर्शवादी जो विचारक हैं वे राज्य की सर्वोच्च सत्ता का प्रतिपादन करते हैं और दूसरी ओर अराजकतावादी जो विचारक हैं वे राज्य की अनावश्यकता पर बल देते हैं। तो देखिए यहाँ पर राज्य के विषय में ही दो अलग-अलग विचार हैं जिन पर आ, कि राज्य होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इस बात पर भी इन पर मतभेद है। आदर्शवादी उसको सर्वोच्च सत्ता, राज्य की सर्वोच्च सत्ता का प्रतिपादन करते हैं, लेकिन अराजकतावादी क्या करते हैं, राज्य की अनावश्यकता की राज्य आवश्यक नहीं है।
तो कोई विद्वान इसी प्रकार, कोई विद्वान एक सदनीय व्यवस्थापिका अर्थात एक सदन वाली व्यवस्थापिका पर बल देता है तो कोई इसका विरोध करता है। इसी प्रकार जो मतभेद हैं वे अन्य बातों के संबंध में भी पाए जाते हैं। तो पहली बात जो तर्क है वह क्या है कि राजनीति विज्ञान में प्राकृतिक विज्ञानों के समान सर्वमान्य सिद्धांत और तथ्य नहीं पाए जाते। हम दूसरा तर्क देखते हैं। राजनीति विज्ञान में कार्य और कारण में निश्चित संबंध का अभाव है। हमने जब विज्ञान की परिभाषा देखी थी, विज्ञान ज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत कार्य और कारण में निश्चित संबंध पाया जाता है, ठीक है। लेकिन राजनीति विज्ञान में इस बात का अभाव है कि यहाँ पर कार्य और कारण में कोई निश्चित संबंध नहीं होता। भौतिक विज्ञान एवं रसायन विज्ञान की हम बात करें तो इन विज्ञानों में इनको प्राकृतिक विज्ञान हम कहते हैं, कार्य और कारण के बीच निश्चित संबंध पाया जाता है। इस कारण के होने पर यह कार्य अवश्य होता है, ठीक है। किंतु राजनीतिक क्षेत्र में घटित होने वाली जो घटनाएँ होती हैं उनके बीच कार्य और कारण का संबंध नहीं पाया जाता। राजनीतिक घटनाओं के किसी निश्चित कारण का पता लगाना मुश्किल होता है। कि जो राजनीतिक घटनाएँ होती हैं वे किसी एक निश्चित कारण की वजह से नहीं होती जिसका हम पता लगा सकें कि यह घटना इस कारण की वजह से हुई है। उदाहरण के तौर पर 1917 की जो सोवियत क्रांति थी, रूस में जो सोवियत क्रांति हुई थी सोवियत संघ के अंतर्गत, सोवियत विचारधारा के कारण हुई या उस समय के अंतर्राष्ट्रीय वातावरण के कारण, इस संबंध में हम कुछ नहीं कह सकते, ठीक है। तो दूसरा तर्क क्या है कि राजनीति विज्ञान में कार्य और कारण में निश्चित संबंध का अभाव होता है। तीसरा है राजनीति विज्ञान में पर्यवेक्षण एवं परीक्षण का अभाव है। जिस प्रकार प्रयोगशाला में परीक्षण हम करते हैं, चीजों का पर्यवेक्षण करते हैं, उस प्रकार की बात राजनीति विज्ञान में नहीं है। राजनीति विज्ञान में भौतिक विज्ञान के समान प्रयोगशाला के अंतर्गत बैठकर यंत्रों की सहायता से न तो पर्यवेक्षण संभव है और न ही किसी प्रकार का परीक्षण किया जा सकता है, क्योंकि राजनीति विज्ञान की अध्ययन विषय क्या है? मानव और उसका व्यवहार, और मानव के जो व्यवहार होता है, उसके जो क्रियाकलाप होते हैं, वे हमारे नियंत्रण में नहीं होते। उनके बारे में किसी भी प्रकार की हम पहले से ही संभावना व्यक्त नहीं कर सकते कि मनुष्य का, मनुष्य इस स्थिति में कैसा व्यवहार करेगा, उसका परीक्षण और पर्यवेक्षण संभव नहीं है। यहाँ ब्राइस कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कथन है ये, भौतिक विज्ञान में एक निष्कर्ष पर पहुँचने के लिए, भौतिक विज्ञान में एक निष्कर्ष पर पहुँचने के लिए बार-बार प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन राजनीति में एक प्रयोग बार-बार नहीं दोहराया जा सकता, ठीक है, क्योंकि उसी प्रकार की दशाएँ दोबारा पैदा नहीं की जा सकती।
जैसे कोई नदी के एक ही प्रवाह में दो बार प्रवेश नहीं कर सकता। जो नदी का प्रवाह होता है निरंतर वो गतिमान होता है। जब कोई व्यक्ति उस प्रवाह में पैर देता है तो सेम उसी प्रवाह में दोबारा वह पैर नहीं दे सकता। इसी प्रकार राजनीति के अंतर्गत बार-बार प्रयोग नहीं दोहराए जा सकते, क्योंकि अगर कोई पर्टिकुलर घटना हुई है वह उस घटना की दशाएँ दोबारा आप पैदा नहीं कर सकते। ठीक है, तीसरा कारण यह है। चौथा है मानव स्वभाव की परिवर्तनशीलता। राजनीति विज्ञान जैसा कि आप लोग जानते हैं मनुष्य और उससे संबंधित संस्थाओं का अध्ययन करता है। मनुष्य है, उसका व्यवहार है और उससे संबंधित जो संस्थाएँ हैं उनका अध्ययन राजनीति विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। व्यक्तियों का स्वभाव भिन्न-भिन्न और परिवर्तनशील होता है। आप लोग जानते ही हैं कि मनुष्यों का व्यवहार एक जैसा नहीं होता, एक तो अलग-अलग होता है, साथ में वह परिवर्तनशील भी होता है, वह बदलता रहता है परिस्थितियों के अनुसार, जिसके कारण वह भिन्न-भिन्न रूप से आचरण या व्यवहार करते हैं। लेकिन हम प्राकृतिक विज्ञानों की बात करें तो इनकी अध्ययन विषय क्या होते हैं? निर्जीव वस्तुएँ होती हैं। ठीक है, तो एक जीवित, जागृत और चेतन मनुष्य का अध्ययन प्राकृतिक विज्ञान की तरह किया जाना संभव नहीं है। ठीक है, समझ में आई आपको बात? अब देखते हैं पांचवा कारण, राजनीति विज्ञान में प्राकृतिक विज्ञानों के समान शुद्ध माप की कमी है। माप यानी किसी चीज को मापना। प्राकृतिक विज्ञानों की एक विशेषता क्या है कि यहाँ पर शुद्ध मापन संभव है, किसी चीज को हम शुद्ध रूप से तोल सकते हैं, नाप सकते हैं। ठीक है, जैसे हम पदार्थ, ताप या गैस को आसानी से हम नाप सकते हैं। लेकिन राजनीति विज्ञान किसका अध्ययन करता है? मनुष्य और उसके व्यवहार का, जिसका मापन संभव नहीं है, इसलिए राजनीति विज्ञान को विज्ञान की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता। छठा है भविष्यवाणी की क्षमता का अभाव। प्राकृतिक जो विज्ञान होते हैं इसके नियम क्या होते हैं? निश्चित होते हैं, और उन निश्चित नियमों के आधार पर भविष्यवाणी करना संभव होता है। जैसे हम सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण की बिल्कुल सटीक भविष्यवाणी कर सकते हैं, लेकिन राजनीति विज्ञान में इस प्रकार की भविष्यवाणी संभव नहीं है। राजनीति विज्ञान में यह नहीं बतलाया जा सकता कि किसी विचार का जनता पर क्या प्रभाव होगा या चुनावों में किस पक्ष को विजय प्राप्त होगी। ठीक है, कि किसी विचार का जनता पर क्या प्रभाव होगा या चुनाव में किस पक्ष को विजय प्राप्त होगी, इस प्रकार की जो भविष्यवाणियाँ हैं राजनीति विज्ञान में संभव नहीं है। इसीलिए जो बर्क विचारक हैं वे क्या कहते हैं कि राजनीति विज्ञान में भविष्यवाणी करना मूर्खता है। ठीक है, तो ये तर्क हैं जो वे लोग प्रस्तुत करते हैं जो राजनीति विज्ञान को विज्ञान नहीं मानते। इसी प्रकार एक अन्य तर्क है कि राजनीति विज्ञान के विद्वानों में प्राकृतिक विज्ञानों के समान इसकी परिभाषा, शब्दावली तथा अध्ययन पद्धतियों के संबंध में एक राय या एक मत नहीं है। विज्ञान की क्या विशेषता होती है कि उसमें जो परिभाषाएँ होती हैं, जो शब्दावली होती है, जो अध्ययन की पद्धतियाँ होती हैं, उनके संबंध में विद्वानों में एक तो निश्चितता एवं एकमतता होती है। ठीक है, परिभाषा, शब्दावली निश्चित होते हैं और इनके संबंध में उन विद्वानों में एकमतता भी पाई जाती है। लेकिन इस बात का राजनीति विज्ञान में अभाव है, अर्थात इसकी परिभाषा, शब्दावली तथा अध्ययन पद्धतियों के संबंध में विद्वानों में किसी प्रकार की निश्चितता एवं एकमतता नहीं पाई जाती। हमने देखा कि राजनीति विज्ञान की उतनी ही परिभाषाएँ हैं जितने की इसके लेखक हुए हैं। लावेल कहते हैं राजनीति विज्ञान में आधुनिक विज्ञान की प्रथम आवश्यकता की कमी है। राजनीति विज्ञान में आधुनिक विज्ञान की प्रथम आवश्यकता की कमी है। इसमें शिक्षित व्यक्तियों के लिए बोधगम्य पारिभाषिक शब्दों का अभाव है। ठीक है, ये लावेल का कहना है। और जो आठवीं या अंतिम तर्क है इन लोगों का, वो क्या है कि राजनीति विज्ञान का अध्ययन व्यक्तिपरक है, वस्तुपरक नहीं। ठीक है, हम देखते हैं क्या है इसका, व्यक्तिपरक है, वस्तुपरक नहीं। विज्ञान क्या होता है, वस्तुपरक होता है। इसकी विषय वस्तु निर्जीव है, आपको पता है, जिसका अध्ययन तटस्थता के साथ, यानी हम अपने विचारों को तटस्थ रखते हुए, यानी खुद को तटस्थ रखते हुए उस विषय का हम अध्ययन कर सकते हैं, अर्थात मानवीय भावनाओं से परे रहते हुए उन वस्तुओं का हम अध्ययन कर सकते हैं। लेकिन राजनीति विज्ञान में वस्तु परक दृष्टिकोण संभव नहीं है कि राजनीति विज्ञान की घटनाओं का हम तटस्थ रूप से बिना अपनी मानवीय भावनाओं को उसमें शामिल किए अध्ययन नहीं कर सकते। राजनीतिक विषयों का मानवीय भावनाओं से परे रहकर अध्ययन करना संभव नहीं है, अर्थात राजनीतिक विषयों का वैज्ञानिक अध्ययन संभव नहीं है। तो आपको समझ में आई बात कि किन तर्कों के आधार पर इन लोगों ने राजनीति विज्ञान को विज्ञान नहीं माना है। ठीक है, तो यहाँ बकल की एक परिभाषा हम देख लेते हैं, जो इस श्रेणी के विद्वान हैं जो राजनीति विज्ञान को विज्ञान नहीं मानते। बकल कहते हैं, ज्ञान की वर्तमान अवस्था में राजनीति को विज्ञान मानना तो बहुत दूर रहा, यह कलाओं में भी सबसे पिछड़ी हुई कला है। बहुत इंपॉर्टेंट कथन है, आप याद रखिएगा इसको। बकल कहते हैं कि ज्ञान की वर्तमान अवस्था में राजनीति को विज्ञान मानना तो दूर रहा, यह कलाओं में भी सबसे पिछड़ी हुई कला है। इसी प्रकार मैटलैंड का कथन क्या है कि जब मैं राजनीति विज्ञान शीर्षक के अंतर्गत परीक्षा प्रश्नों को देखता हूं तो मुझे प्रश्नों के प्रति नहीं वरन शीर्षक के प्रति खेद होता है। ठीक है, राजनीति विज्ञान शीर्षक के अंतर्गत परीक्षा प्रश्नों को देखता हूं तो मुझे प्रश्नों के प्रति नहीं वरन शीर्षक के प्रति खेद होता है। बर्क इसी प्रकार कहते हैं, जिस प्रकार हम सौंदर्य विज्ञान को विज्ञान की संज्ञा नहीं दे सकते, उसी प्रकार राजनीति विज्ञान को विज्ञान बनाना न तो संभव है और न ही वांछनीय। अब हम देखते हैं उन विद्वानों के तर्कों को जो राजनीति विज्ञान को विज्ञान मानते हैं, अर्थात उसको Science की श्रेणी में रखते हैं। हम उपरोक्त दृष्टिकोण की बात करें जो उपरोक्त अभी अभी हमने जिसका अध्ययन किया है, जो राजनीति विज्ञान को विज्ञान नहीं मानता, तो वह दृष्टिकोण जो है विज्ञान की विज्ञान को लेकर जो संकुचित और त्रुटिपूर्ण धारणा है, त्रुटिपूर्ण, उस पर आधारित है। इन लोगों को क्या कहना है, जो उपरोक्त दृष्टिकोण था जिसके बारे में अभी हमने अध्ययन किया है, वह विज्ञान की संकुचित एवं त्रुटिपूर्ण धारणा पर आधारित है। इन लोगों ने क्या किया कि जो प्राकृतिक विज्ञान की परिभाषा थी उसको राजनीति विज्ञान पर लागू करने का प्रयास किया, जो कि गलत है, क्योंकि राजनीति विज्ञान एक सामाजिक विज्ञान है और सामाजिक विज्ञान के लिए हम उस परिभाषा को आधार नहीं बना सकते जो प्राकृतिक विज्ञानों के लिए इन लोगों ने कही है। सर्वमान्य तथ्यों व कारण कार्य के बीच निश्चित संबंध वाले विषय को ही विज्ञान मानना गलत है। हम केवल उस विषय को ही विज्ञान नहीं कह सकते जिसमें सर्वमान्य तथ्यों एवं जिसके अंतर्गत सर्वमान्य तथ्य होते हैं और कार्य कारण के बीच निश्चित संबंध होता है। अरस्तु, जॉर्ज बर्नार्ड शो, बौदा, Hobbes, Montesquieu, Bryce, Bluntschli, Jellinek, Garner, Finer, Frederick Pollock, Laski आदि ये विचारक हैं जो राजनीति विज्ञान को विज्ञान मानने का समर्थन करते हैं। आपको याद रखना होगा कि कुछ पूछ सकते हैं कि किन्हीं दो या तीन विचारकों के नाम बताओ जो राजनीति विज्ञान को विज्ञान मानने का समर्थन करते हैं। अरस्तु ने, जैसा कि हमने शुरुआत में ही देखा था, राजनीति विज्ञान को सर्वोच्च विज्ञान कहा है। याद रखिएगा, कई बार ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा जाता है कि किसने राजनीति विज्ञान को सर्वोच्च विज्ञान कहा है, तो आप याद रखिएगा ये बात अरस्तु ने कही है। इसी प्रकार राजनीति विज्ञान के बारे में जॉर्ज बर्नार्ड शो क्या कहते हैं, मानवीय सभ्यता को सुरक्षित रख सकने वाला विज्ञान है। मानवीय सभ्यता को सुरक्षित रख सकने वाला विज्ञान है। अब हम देखते हैं कि इन विद्वानों के अनुसार विज्ञान की परिभाषा क्या है। हम गार्नर कहते हैं, हम गार्नर की परिभाषा को लेते हैं यहाँ पर।
एक विज्ञान किसी विषय से संबंधित उस ज्ञान राशि को कहते हैं जो विधिवत पर्यवेक्षण, अनुभव एवं अध्ययन के आधार पर प्राप्त की गई हो और जिसके तथ्य परस्पर संबद्ध, क्रमबद्ध तथा वर्गीकृत किए गए हों। ध्यान दीजिए आप आराम से यहाँ पर कि एक विज्ञान किसी विषय से संबंधित उस ज्ञान राशि को कहते हैं जो विधिवत पर्यवेक्षण, अनुभव एवं अध्ययन के आधार पर प्राप्त की गई हो और जिसके तथ्य क्या हो, परस्पर संबद्ध हो, क्रमबद्ध हो और वर्गीकृत, क्लासिफाई किए गए हों। ठीक है, हम इस परिभाषा के आधार पर देखते हैं कि इन लोगों ने कैसे राजनीति विज्ञान को एक विज्ञान सिद्ध किया है। इनका तर्क है पहला, राजनीति विज्ञान का ज्ञान क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित होता है। कैसे? किसी घटना के क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित ज्ञान को ही विज्ञान कहा जाता है। अभी हमने विज्ञान की गार्डनर की परिभाषा में देखा। इस दृष्टि से भी राजनीति विज्ञान एक विज्ञान है, यानी Science है। राजनीति विज्ञान भी राज्य, सरकार, अन्य राजनीतिक संस्थाओं, राजनीतिक धारणाओं एवं राजनीतिक विचारों का क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित ज्ञान प्रस्तुत करता है। ठीक है, जैसे क्रमबद्ध और व्यवस्थित ज्ञान होता है विज्ञान का, उसी प्रकार जो राजनीति विज्ञान है वह राज्य, सरकार, अन्य राजनीतिक संस्थाओं, धारणाओं एवं विचारों का क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित ज्ञान प्रस्तुत करता है, उनका अध्ययन करता है। ठीक है, तो पहला तर्क। अब दूसरा देखते हैं, राजनीति विज्ञान की अध्ययन सामग्री में स्थायित्व एवं एकरूपता पाई जाती है। ठीक है, इस बात का उन्होंने, जो राजनीति विज्ञान को विज्ञान नहीं मानते, उन्होंने कहा था कि राजनीति विज्ञान की जो अध्ययन सामग्री है उसमें न तो स्थायित्व होता है न एकरूपता पाई जाती है। लेकिन ये लोग जो हैं ये सिद्ध करते हैं कि इसके अंतर्गत भी जो सामग्री अध्ययन की उसमें स्थायित्व एवं एकरूपता पाई जाती है। राजनीति विज्ञान की अध्ययन सामग्री में कुछ सीमा तक स्थायित्व एवं एकरूपता मौजूद होती है। राजनीति विज्ञान की अध्ययन वस्तु जो क्या है, मानव का व्यवहार है, जिसमें जड़ पदार्थ, निर्जीव पदार्थ जैसी एकरूपता एवं स्थायित्व संभव नहीं है। फिर भी कुछ निश्चित परिस्थितियों में मनुष्य का राजनीतिक आचरण, राजनीतिक व्यवहार एक निश्चित प्रकार का ही होता है। ठीक है, हम बात करें, तुलना करें जड़ पदार्थ से तो वह संभव नहीं है, उस प्रकार की एकरूपता और स्थायित्व नहीं पाया जाता। लेकिन विशेष परिस्थितियों में सामान्यतः देखा गया है कि मनुष्य का जो राजनीतिक आचरण है एक निश्चित प्रकार का होता है। लॉर्ड ब्राइस कहते हैं, मानव प्रकृति की प्रवृत्तियों में एकरूपता तथा समानता पाई जाती है, जिसकी सहायता से हम यह पता लगा सकते हैं कि एक ही प्रकार के कारणों से प्रभावित होकर मनुष्य बहुधा समान प्रकार के कार्य ही करता है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं, राजनीति विज्ञान में भी कुछ सर्वमान्य तथ्य पाए जाते हैं। इस बात का इन्होंने सिद्ध किया है कि इसके अंतर्गत भी सर्वमान्य तथ्य इसके अंतर्गत राजनीति विज्ञान में पाए जाते हैं। कुछ बातों के संबंध में राजनीति विज्ञान के जो विद्वान हैं उनमें सहमति है। जैसे हम उदाहरण के तौर पर देखें, लोक सेवाओं के सदस्य स्थायी आधार पर नियुक्त किए जाने चाहिए तथा वे तट-, तटस्थ और निष्पक्ष होने चाहिए। इस बात पर सभी लोग सहमत हैं। न्यायपालिका स्वतंत्र और निष्पक्ष होनी चाहिए, इस बात पर भी लगभग सभी लोग सहमत हैं। असमानता, जातिवाद, निरक्षरता और अत्यधिक गरीबी ये प्रजातंत्र के लिए बुरी होती हैं, इस बात को स्वीकार करते हैं। तो ये कुछ उदाहरण हैं, कुछ एग्जाम्पल्स हैं सर्वमान्य तथ्यों का जो राजनीति विज्ञान में मौजूद हैं। इसी प्रकार चौथा जो तर्क है, कार्य और कारण में पारस्परिक संबंध के विषय में। तो राजनीति विज्ञान में भी प्राकृतिक विज्ञानों के समान कुछ हद तक, कुछ सीमा तक कार्य और कारण में पारस्परिक संबंध स्थापित किया जा सकता है और विशेष घटनाओं के अध्ययन से कुछ सामान्य परिणाम भी निकाले जा सकते हैं। जैसे हम उदाहरण देखें यहाँ पर, जनता का असंतोष, शासक वर्ग का शासक, शासक वर्ग का शासक वर्ग का शासित वर्ग यानी जनता के प्रति अपमानजनक व्यवहार और आर्थिक असमानता सदैव ही क्रांति या विद्रोह के सामान्य कारण रहे हैं। यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है। हम कार्य और कारण की बात करें तो जनता के अंतर्गत अगर असंतोष है, शासक वर्ग जो है शासित वर्ग के प्रति यानी जनता के प्रति अपमानजनक व्यवहार करता है और देश में या समाज में आर्थिक असमानता है, तो ये चीजें क्रांति को लेकर आती हैं, विद्रोह को लेकर आती हैं। इसी प्रकार शक्तियों के विकेंद्रीकरण से जनता में सार्वजनिक क्षेत्र के प्रति रुचि उत्पन्न हो जाती है। यह भी एक कार्य कारण संबंध का उदाहरण है कि शक्तियों का विकेंद्रीकरण अगर अधिक से अधिक होगा तो जनता जो है सार्वजनिक क्षेत्र के प्रति उतनी ही रुचि लेगी, उतनी ही जागृत वह रहेगी। इसी प्रकार शासकों को बिना किसी प्रतिबंध के शासन शक्ति प्रदान कर दी जाए तो वे भ्रष्ट हो जाते हैं। तो ये वे उदाहरण हैं जो कार्य कारण के पारस्परिक संबंधों को व्यक्त करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं, राजनीति विज्ञान में भी प्राकृतिक विज्ञानों के समान पर्यवेक्षण एवं परीक्षण संभव है। हम देखते हैं कि राजनीति विज्ञान में भी किस प्रकार प्राकृतिक विज्ञानों के समान पर्यवेक्षण तथा परीक्षण किया जा सकता है। पर्यवेक्षण की पद्धति के आधार पर लोकतंत्र और अगर हम अन्य शासन पद्धतियों का अध्ययन करें, हम देखें, पर्यवेक्षण यानी देखना, अनुभव करना, पर्यवेक्षण की पद्धति के आधार पर हम लोकतंत्र और अन्य शासन पद्धतियों को, अन्य शासन व्यवस्थाओं को उनका अध्ययन करें तो हम सामान्य परिणाम निकाल सकते हैं कि जो अन्य शासन पद्धतियाँ हैं उनकी अपेक्षा लोकतंत्र जो है डेमोक्रेसी जो है लोकहित, जनता के हित के प्रति अधिक सजग रहती है। ठीक है, अगर हम देखें, हम तानाशाही का अध्ययन करें और उसकी तुलना प्रजातंत्र से करें, इसी प्रकार राजतंत्र की तुलना प्रजातंत्र से करें, तो हमें यह सामान्य परिणाम आसानी से हम निकाल सकते हैं कि जो लोकतंत्र है वह जनता के हितों के प्रति, लोकहित के प्रति अधिक सजग रहता है। इसी प्रकार विभिन्न राज्यों के कार्य क्षेत्र के अध्ययन के आधार पर यह परिणाम निकाला जा सकता है कि राज्य के कार्य क्षेत्र को सीमित रखने की विचारधारा के स्थान पर लोक कल्याणकारी राज्य की नीति ही उपयुक्त है। ठीक है, यह भी पर्यवेक्षण के आधार पर हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि हम राज्य के कार्य क्षेत्र को सीमित रखें, इसके इसके स्थान पर लोक कल्याणकारी राज्य की नीति जो है अधिक उपयुक्त है। लॉर्ड ब्राइस की पुस्तक है मॉडर्न डेमोक्रेसीज और मॉन्टेस्क्यू की पुस्तक है स्पिरिट ऑफ लॉज में इसी पद्धति का प्रयोग किया गया। ठीक है, मॉडर्न डेमोक्रेसीज और स्पिरिट ऑफ लॉज, मॉन्टेस्क्यू और लॉर्ड ब्राइस। राजनीति विज्ञान में प्राकृतिक विज्ञानों के समान प्रयोगशाला में प्रयोग संभव नहीं है, फिर भी राजनीति विज्ञान में प्रयोग होते ही रहते हैं। एक प्रकार से हम कहें तो संपूर्ण मानव जगत जो है, जो मानव समाज जो है, इसकी एक प्रयोगशाला ही होती है। जैसे हम उदाहरण के तौर पर लें महात्मा गांधी का सत्याग्रह, 1959 में जो लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण शुरू किया गया था, वह संयुक्त राष्ट्र आदि जो उदाहरण हैं ये सारे, ये राजनीतिक प्रयोगों के ही उदाहरण इन्हें हम कह सकते हैं। अंतिम जो है वह है राजनीति विज्ञान में भी प्राकृतिक विज्ञानों के समान भविष्यवाणी की जा सकती है, चाहे वह भविष्यवाणी सत्य नहीं हो। ठीक है, भविष्यवाणी करने की क्षमता राजनीति विज्ञान में भी संभव है। और हमने कई बार देखा है, कई बार प्राकृतिक विज्ञानों की जो भविष्यवाणियां होती हैं वे भी गलत सिद्ध हो जाती हैं। जैसे मौसम विज्ञान की आप लोग जानते ही हो, तो डॉक्टर फाइनर कहते हैं कि हम निश्चिततापूर्वक भविष्यवाणियां नहीं कर सकते, निश्चिततापूर्वक भविष्यवाणियां नहीं कर सकते, लेकिन हम संभावनाएं तो व्यक्त कर ही सकते हैं। तो ये तर्क हैं जो इन विद्वानों ने दिए हैं जो राजनीति विज्ञान को विज्ञान मानते हैं। हम इन दोनों तर्कों का अध्ययन करने के बाद कुछ निष्कर्ष निकालते हैं। तो राजनीति विज्ञान को हम एक अनिश्चित विज्ञान की श्रेणी में रख सकते हैं। यद्यपि राजनीति विज्ञान एक विज्ञान है, किंतु यह पदार्थ विज्ञानों की भांति पूर्णतया विज्ञान नहीं है। राजनीति विज्ञान को अनिश्चित विज्ञानों की श्रेणी में रखा जा सकता है। हम राजनीति विज्ञान को क्या कह सकते हैं? एक अनिश्चित विज्ञान। अब उसके कारण क्या है कि हम इसको अनिश्चित विज्ञान की श्रेणी में क्यों रखते हैं? राजनीति विज्ञान का संबंध सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन की जटिल समस्याओं से होता है, भौतिक विज्ञान के समान पदार्थ से या पदार्थों से नहीं होता। बात समझ में आई आपको कि राजनीति विज्ञान का संबंध किससे है? सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन की जो जटिल समस्याएं होती हैं उनसे होता है, भौतिक विज्ञान के समान पदार्थों से नहीं होता। दूसरा जो कारण है, राजनीति विज्ञान का संबंध मनुष्य के विवेकशील एवं परिवर्तनशील स्वभाव से है, लेकिन भौतिक विज्ञान के समान स्थायी प्रकृति वाले तत्वों से नहीं है। ठीक है ना? राजनीति विज्ञान किसका अध्ययन करता है? जो मनुष्य का व्यवहार होता है वह भिन्न भिन्न और परिवर्तनशील होता है, वह स्थायी प्रकृति का नहीं होता, जैसे कि भौतिक विज्ञान के तत्व स्थायी प्रकृति वाले होते हैं। तीसरा है, राजनीति विज्ञान के यंत्र के रूप में प्रयुक्त होने वाली मानव इंद्रियाँ भौतिक यंत्रों के समान निरपेक्ष निर्णायक नहीं होती। राजनीति विज्ञान में जो पर्यवेक्षण अनुभव किए जाते हैं वे किसके द्वारा किए जाते हैं? मानव इंद्रियों के द्वारा। और जो मानव इंद्रियाँ होती हैं, जैसा कि आप जानते हैं, वे भौतिक यंत्रों के समान निरपेक्ष निर्णायक नहीं होती। एक वैज्ञानिक अपने विषय के प्रति किसी प्रकार का लगाव या द्वेष प्रदर्शित नहीं करता, ठीक है, किंतु एक राजनीति शास्त्री या राजनीति विज्ञान का जो विद्वान है वह अचेतन रूप से उसके व्यक्तिगत विचारों का प्रभाव उसके अध्ययन पर अवश्य पड़ता है। उसकी जो सोच होती है, उसकी जो विचारधारा होती है, उसका प्रभाव उसके अध्ययन पर पड़ता है, लेकिन यह बात विज्ञान में नहीं होती। जो अंतिम कारण है, राजनीति के अध्ययनकर्ता को अपने विषय के नैतिक पहलू की ओर भी ध्यान देना होता है, लेकिन भौतिक विज्ञान के सम्मुख इस प्रकार की कोई नैतिक समस्या उत्पन्न नहीं होती। तो ये कारण है जिनके आधार पर राजनीति विज्ञान को एक अनिश्चित विज्ञान कहा गया है। अब हम बात करते हैं अंतिम बिंदु की, वह है राजनीति एक राजनीति विज्ञान एक कला के रूप में। कुछ विद्वान ऐसे हैं जो राजनीति विज्ञान को कला की श्रेणी में रखते हैं, विज्ञान नहीं मानते। अब देखते हैं कि कला की परिभाषा क्या है। राजनीति विज्ञान को अगर एक कला कह रहे हैं तो हम ये देख लेते हैं कि कला इनके आ, इनके मायने क्या हैं। इनके अनुसार कला के, कला ऐसे ज्ञान को कहा जा सकता है जिसका उद्देश्य मानव जीवन को सुंदर बनाना हो। ठीक है, कला जो होती है चाहे किसी भी क्षेत्र की हो, उसमें आप एक उत्कृष्ट चीज सामने लेकर आते हैं। कला का जो जो अंतिम परिणाम होता है वह एक उत्कृष्ट या सुंदर कृति होता है। उसी प्रकार जो राजनीति विज्ञान है वह भी एक कला है जिसका उद्देश्य मानव जीवन को सुंदर रूप देना है, उसे सुंदर बनाना है। सत्यम शिवम और सुंदरम की धारणा को हम कला कह सकते हैं। ठीक है, अब देखते हैं कि इन अर्थों में राजनीति विज्ञान किस प्रकार एक कला है। ब्लंशली कहते हैं, राजनीति से विज्ञान की अपेक्षा कला का ही अधिक बोध होता है। राज्य का संचालन किस रूप में हो, क्रियात्मक दृष्टि से वह कैसा व्यवहार करे, राजनीति में इन समस्त बातों का अध्ययन या प्रतिपादन होता है। ठीक है, राजनीति विज्ञान में राज्य के भूतकालीन और वर्तमान स्वरूप का अध्ययन करने के साथ-साथ राज्य के भावी आदर्शात्मक स्वरूप का अध्ययन भी किया जाता है। ठीक है, और यह बतलाया जाता है कि भविष्य में राज्य और राजनीतिक व्यवस्था कैसी होनी चाहिए। ठीक है, राजनीति विज्ञान राज्य के भूतकालीन इतिहास का भी अध्ययन करता है और उसके वर्तमान स्वरूप का भी अध्ययन करता है। साथ ही इस बात का भी अध्ययन वह करता है, इस बात को भी वह बताता है कि जो वर्तमान राज्य इसे और अधिक सुंदर कैसे बनाया जा सके और इसको अधिक किस प्रकार आदर्श रूप जो है उसका किस प्रकार का हो, ठीक है, उसको और बेहतर कैसे बनाया जा सके। तो ठीक है, जो कला का काम होता है वही राजनीति विज्ञान के अंतर्गत भी होता हुआ हमें यहाँ पर दिखाई देता है कि वह राज्य को एक ऐसा रूप प्रदान करना चाहता है जो बहुत अच्छा हो, बहुत बेहतर हो, जो लोगों की भलाई के लिए काम करे। राजनीति विज्ञान में इस बात का भी प्रतिपादन किया जाता है कि विश्व शांति के हित में राष्ट्रीय राज्यों का अंत करके एक विश्व संघ की स्थापना की जानी चाहिए। जो चाहिए वर्ड जो आ रहा है इसका संबंध कला से है कि क्या होना चाहिए। तो राष्ट्रीय राज्य जो हैं, जो संप्रभुता पर आधारित हैं, उनका अंत कर देना चाहिए और एक विश्व संघ की स्थापना होनी चाहिए। इस बात का अध्ययन भी राजनीति विज्ञान में किया जाता है। और वर्तमान समय में लगभग सभी पक्ष, सभी विद्वानों द्वारा जन कल्याणकारी राज्य की धारणा को अपना लिया गया है। पब्लिक वेलफेयर स्टेट की जो कॉन्सेप्ट है उसको अपना लिया गया है। और यह भी माना जाता है कि एक राज्य के द्वारा अपने नागरिकों को अधिकाधिक स्वतंत्रता और अधिकार दिए जाने चाहिए। ठीक है, राजनीति विज्ञान के अध्ययन का ध्येय और लक्ष्य क्या है? एक श्रेष्ठ राज्य, सुसंस्कृत आदर्श समाज तथा विश्व संघ की स्थापना। इस दृष्टि से राजनीति विज्ञान को एक उच्च कोटि की कला माना गया है, जो समाज का यथार्थ चित्र भी प्रस्तुत करती है और उसका पथ प्रदर्शन भी करती है, अर्थात समाज कैसा होना चाहिए। हम निष्कर्ष रूप में कह सकते हैं कि राजनीति विज्ञान एक कला और विज्ञान दोनों ही हैं। या कैटलिन और लासवेल के कथन है, इनके अंतर को आप याद रखते हुए इस बात का ध्यान रखिएगा कि कथन किसका है। कैटलिन कहते हैं राजनीति विज्ञान कला, दर्शन और विज्ञान तीनों हैं। और लासवेल क्या कहते हैं? राजनीति विज्ञान कला, विज्ञान और दर्शन का संगम है। ठीक है बच्चों, आपको बात समझ में आई कि राजनीति विज्ञान की प्रकृति की हम बात करें तो उसके अंतर्गत हमें किन बातों का अध्ययन करना है। परीक्षा में इस बात को पूछा जाए तो हमें उसके अंतर्गत क्या चीज लिख कर आनी है, क्या बात लिख कर आनी है। ठीक है, इस अध्याय से संबंधित कुछ और टॉपिक्स के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।